भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के खिलाफ पहलवानों के धरने जारी हैं। उनके समर्थन में हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की खाप पंचायतें जंतर मंतर पहुंचेंगी। ओलंपियन vinesh phogat, sakshi malik और bajrang Punia ने खापों से साथ देने की अपील की थी। उत्तर भारत की सबसे बड़ी खाप पंचायत पालम 360 के प्रधान चौधरी सुरेंद्र सोलंकी समेत हरियाणा के तमाम खाप पहलवानों के हक में आ चुकी है। इस बीच कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो एक कविता कहते नजर आ रहा है। कविता में उन्होंने जीवन मृत्यु की बात बताई है। अंत में कहा है कि लाचारगी वाली जिंदगी जीने से बेहतर है मैं चाहूंगा कि मृत्यु करीब आ जाए। इस सब के बीच pm modi के साथ तस्वीर खिंचाने वाले पहलवान, pm modi के साथ खाना खाने वाले पहलवान, बीजेपी का समर्थन करने वाले पहलवान, मोदी सरकार के समर्थन में ट्वीट करने वाले पहलवान लगता है कि अब pm modi से खफा हो गए। bolta hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। jantarmantar पर धरने पर बैठे पहलवानों ने 26 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री Narendra modi से पूछा कि आप हमारे मन की बात क्यों नहीं सुन रहे, और उनकी पार्टी के सांसद और कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर लगे यौन उत्पीड़न के आरोपों पर चर्चा के लिए उनसे समय मांगा। अलग-अलग किसान संगठन, खाप नेता, राजनेता और महिला संगठन भी पिछले 3 दिन से पहलवानों के समर्थन में धरना स्थल पर पहुंच रहे हैं। दंगल गर्ल गीता फोगाट भी पहलवानों के समर्थन में आ गई। उन्होंने ट्वीट करके लिखा, सत्य परेशान हो सकता है पर पराजित नहीं। उनकी बहन बबीता फोगाट भी यौन शोषण के आरोपों की जांच के लिए बनी कमेटी पर सवाल खड़े कर चुकी हैं, जबकि ये वो पहलवान हैं जो बीजेपी के पोस्टर की शोभा बढ़ाने वाले लोग हैं, बीजेपी के लिए प्रचार करने वाले और टिकट के दावेदारों में से एक हैं। धरने के बीच bajrang Punia ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट का कवर बदल दिया, जिसमें वो प्रधानमंत्री मोदी के साथ हाथ मिलाकर खड़े थे, लेकिन अब उन्होंने अपनी सिंगल फोटो लगा दी है, यानी कि pm modi की उस तस्वीर को हटा दिया। तो क्या माना जाए कि पहलवान अब मान चुके हैं कि pm modi उनकी सुनने वाले नहीं हैं, या फिर pm modi और बीजेपी से पहलवानों का मोह भंग हो रहा है? खिलाड़ी पिछले कई दिनों से धरने पर हैं। वो 2-3 महीने पहले भी धरने पर थे। सरकार की उनके साथ बातचीत हुई। यौन शोषण पर मामले पर एक कमेटी बनी, उस कमेटी ने कोई रिपोर्ट नहीं दी। दोबारा उन्हें धरने पर बैठना पड़ा। गांव में इस मुद्दे पर बहुत गुस्सा है। खिलाड़ी किसी जाति, समाज या क्षेत्र के नहीं बल्कि पूरे देश के होते हैं। खिलाड़ियों को न्याय मिलना चाहिए। एक वक्त था जब यही पहलवान कह रहे थे कि कोई सियासी दल या संगठन उनके धरने में ना आए, ये हमारा आपस का मामला है। आज यही पहलवान लोगों से समर्थन मांग रहे हैं, लोगों को बुला रहे हैं। bajrang Punia ने 24 अप्रैल को कहा कि पिछली बार हमसे भूल हो गई थी, हम खिलाड़ी हैं, हमें राजनीति नहीं आती, आज हमें आपकी ज़रूरत है, हमारा साथ दें। इतने बड़े खिलाड़ी धरने पर हैं, अब कुछ नहीं हुआ तो कभी नहीं होगा। हमारी बहन बेटियों की लड़ाई के में साथ आएं। ये लड़ाई एक बाहुबली के खिलाफ है। इसी तरह की अपील vinesh phogat ने भी की। इसके बाद खाप नेताओं ने jantarmantar पहुंचकर पहलवानों का सपोर्ट करने का ऐलान कर दिया।
रेसलर्स के समर्थन में ओलंपियन अभिनव बिंद्रा ने भी ट्वीट किया। अभिनव बिंद्रा ने एथलीट का समर्थन किया और कहा कि इस मामले में एक निष्पक्ष जांच होनी चाहिए और कार्रवाई भी होनी चाहिए। जिस तरह के आरोप लगे हैं उस मामले में एथलीट को सड़क पर विरोध करना पड़ रहा है, ये बहुत चिंताजनक है। एथलीट्स की भी सुननी चाहिए। तो वहीं हरियाणा की अलग-अलग खापों को मिलाकर एक सर्व खाप पंचायत है। अब ये भी खिलाड़ियों के समर्थन में है। जब पहलवान पदक जीतते हैं तो प्रधानमंत्री मोदी उनका सम्मान करते हैं, उनके साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं, लेकिन अब जब वो न्याय मांग रहे हैं तो कोई भी उनकी दुर्दशा पर सुध लेने को तैयार नहीं।